हाय मेरे प्यारे दोस्तों, मैं राज अमरेश stepping stone channel पर आपका स्वागत करता हूं। हम लोग profit and loss का नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे। एक दो क्लास और बचा हुआ है profit and loss का, तो उसको समाप्त करने के बाद परसेंटेज पढ़ाएंगे। तो देखिए, profit and loss में समझिएगा कि हम दो वस्तु खरीदे, दोनों का क्रय मूल्य सौ रुपये सौ रुपये है। क्या है ये? क्रय मूल्य। दोनों का क्रय मूल्य सौ रुपये सौ रुपये है। इसमें से एक को बेचे दस प्रतिशत लाभ पर और दूसरे को बेचे दस प्रतिशत हानि पर। जितने प्रतिशत लाभ पर बेचे हैं पहला को, उतने प्रतिशत हानि पर बेचे हैं दूसरा को। तो सौ रुपया में खरीदी गई सामान को दस प्रतिशत लाभ पर बेचेंगे तो एक सौ दस में बेचेंगे। सौ रुपया में खरीदी गई सामान को दस परसेंट हानि पर बेचेंगे तो नब्बे में बेचेंगे। तो एक सौ दस और नब्बे दो सौ। टोटल विक्रय मूल्य कितना? ये दोनों विक्रय मूल्य है ना, तो टोटल विक्रय मूल्य दो सौ और टोटल क्रय मूल्य कितना? दो सौ। तो क्या लाभ हो कुल कुल लेन देन में, कुल लेन देन में क्या हुआ? लाभ या हानि या कुछ भी नहीं? तो कुछ भी नहीं, न लाभ हुआ ना हानि हुआ, है ना, न लाभ हुआ ना हानि हुआ। तो जब दो वस्तु में से प्रत्येक का क्रय मूल्य समान हो, जब दो वस्तु में से प्रत्येक का क्रय मूल्य समान हो ना, तो उसमें से एक को, यदि उसमें से एक को एक्स प्रतिशत लाभ पर बेचा जाए, दूसरे को एक्स प्रतिशत हानि पर बेचा जाए, तो पूरे सौदे में न लाभ होता है न हानि, न लाभ न लाभ न हानि। ठीक है, दूसरा समझिए, विक्रय मूल्य मान लेते हैं कि एक को सौ रुपये में बेचे, दूसरा को भी सौ रुपये में बेचे। एक पर बीस प्रतिशत का लाभ हुआ, दूसरे पर बीस प्रतिशत की हानि हुई। जब दो वस्तु में से प्रत्येक को सौ सौ रुपये में बेचे तो टोटल दो सौ रुपये में बेचे, और उसमें से एक को बीस प्रतिशत लाभ पर दूसरे को बीस प्रतिशत हानि पर बेचे हैं, तो सौ रुपया का सामान, सौ रुपये का सामान जो हम बीस प्रतिशत लाभ पर बेचे, इधर बतला दे रहे हैं, दो वस्तु हम बेचे जिसका विक्रय मूल्य सौ सौ रुपये, क्या है? विक्रय मूल्य है सौ सौ रुपये। एक को बीस प्रतिशत लाभ पर बेचे हैं तो सौ रुपये में बेचे, बीस परसेंट लाभ, परसेंट लाभ हुआ, बीस प्रतिशत लाभ का फ्रैक्शन एक सौ बीस बटा सौ, तो खरीद के लाए होंगे इससे कम में, तो सौ बटा एक सौ बीस। दूसरे को जब बेचे तब बीस प्रतिशत हानि पर बेचे, तो सौ रुपये में बेचे, हमें बीस परसेंट हानि हो गया, तो खरीद कर ज़्यादा में लाए होंगे। सौ रुपये में बेचने से हानि हुआ, इसका मतलब सौ रुपये से ज़्यादा में हम खरीद के लाए होंगे। तो बीस परसेंट हानि का फ्रैक्शन अस्सी बटा सौ, जब ज़्यादा में खरीद के लाए होंगे तो सौ बटा अस्सी। देखिए बीस छक बीसा से बीस पच्चीस सौ, तो ये आ गया पाँच सौ बटा छः, यानी अढ़ाई सौ बटा तीन, अढ़ाई सौ बटा तीन आ जाएगा। ठीक है, बीस चौक अस्सी, बीस पच्चीस सौ, चार से ही पच्चीस, तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस। तो इस तरह से टोटल विक्रय मूल्य आया दो सौ। टोटल क्रय मूल्य देख लेते हैं, तो दो सौ पचास बटा तीन आ प्लस एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस तिहाई तीन सौ पचहत्तर आ दो सौ पचास, तीन सौ आ दो सौ पाँच सौ पचहत्तर आ पचास, तो छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस बटा तीन आ गया। अब देखते हैं कि लाभ हुआ है कि हानि। तो तीन से इसमें भाग देंगे, तीन से जब भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, कुछ गलत हो गया है, पचास पचे अढ़ाई सौ बटा तीन, बीस पच्चीस सौ, बीस चौक अस्सी, चार से पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस तिया तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ दो सौ पाँच सौ पचहत्तर पचास, तो छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस बटा तीन। अच्छा ये क्रय मूल्य है ना, ठीक है ठीक है ठीक है। तो देखिए ये दो बेर में लगेगा जीरो आठ, दो बार में लगेगा दो सौ आठ थ्री छः सौ चौबीस और पूर्णांक एक बटा तीन, इतना आ जाएगा। अब देखिए खरीदे इतना में थे, बेचे इतना में, लाभ होगा कि हानि? देखिए तो हानि हो जाएगा। हानि जो होगा वो कितना आएगा, सो निकालते हैं तो हानि बराबर, तो देखिए आठ पूर्णांक, इसको जब देखेंगे तो आठ पूर्णांक एक बटा तीन है ना, तो आठ त्रिस चौबीस एक पच्चीस बटा तीन रुपया हानि हुआ है। और गुने सौ बटा क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य कितना था दो सौ, दो शून्य से दो शून्य कट गया, सॉरी क्रय मूल्य छः सौ पच्चीस बटा तीन ना, तो क्रय मूल्य है कितना छः सौ पच्चीस बटा तीन, पच्चीस बटा तीन बटा में छः सौ पच्चीस बटा तीन, तो तीन पलट के ऊपर, तो ये कट गया तीन से तीन, पच्चीस से पच्चीस बार में पच्चीस चौका सौ, तो हमेशा आ जाएगा चार परसेंट हानि आ गया। ठीक है, चार परसेंट हानि आ गया।
देखिए मेन है इसको समझाने का मतलब है कि जब दो वस्तु में से प्रत्येक का विक्रय मूल्य समान हो तो पूरे सौदे पर क्या होता है, तो चार परसेंट हानि आ गई। यहाँ से देखिए, अगर हम यहाँ गौर करें, यहाँ पर दिख रहा है ना साफ साफ, यहाँ गौर करें तो जब हम जान गए कि जब दो वस्तु में से प्रत्येक का विक्रय मूल्य समान हो और एक को एक्स परसेंट लाभ और दूसरे को एक्स परसेंट हानि पर बेचा जाए तो कुल सौदे में हमेशा हानि होती है और हानि प्रतिशत बराबर होता है x square by hundred. X किसको माने हैं, इसको, तो बीस के स्क्वायर चार सौ बटा सौ कट गया, तो इस तरह से हानि आ गया चार प्रतिशत। ठीक है, तब इसका प्रश्न लेते हैं। याद रखिएगा कि जब दो वस्तु में से प्रत्येक का क्रय मूल्य समान हो और उसमें से एक को एक्स प्रतिशत लाभ और दूसरे को एक्स प्रतिशत हानि पर बेचा जाए तो पूरे सौदे में, पूरे सौदे में न लाभ होगा न हानि। कब? जब क्रय मूल्य समान होगा तब। जब क्रय मूल्य समान होगा तब एक को एक्स परसेंट लाभ और दूसरे को एक्स परसेंट हानि पर बेचा जाए तो पूरे सौदे में न लाभ होगा न हानि। जब विक्रय मूल्य समान हो, जब विक्रय मूल्य समान हो और उसमें से एक को एक्स प्रतिशत लाभ पर बेचा गया हो, दूसरे को एक्स प्रतिशत हानि पर बेचा गया हो, तो पूरे सौदे में हमेशा हानि होगी। पूरे सौदे में हमेशा हानि होगी। हानि प्रतिशत बराबर हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड। हानि परसेंट बराबर एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड। देखिए एक प्रश्न है, एक व्यक्ति दो दो घड़ियों में से एक व्यक्ति दो घड़ियों में से प्रत्येक निन्यानवे रुपए की दर से बेचता है, तो दोनों को बेचा निन्यानवे निन्यानवे रुपया में, ठीक है, बेचता है मतलब ही क्या है, विक्रय मूल्य। कि एक व्यक्ति दो घड़ियों में से प्रत्येक को निन्यानवे निन्यानवे रुपए की दर से बेचता है, एक पर उसे दस प्रतिशत का लाभ और दूसरे पर दस प्रतिशत की हानि होती है, तो पूरे लेन देन में क्या होगा? जब यह निन्यानवे निन्यानवे रुपये में बेचा तो एक पर दस प्रतिशत का लाभ हुआ है और दूसरे पर दस प्रतिशत की हानि हुई है, तो पूरे लेन देन में क्या होगा? तो जब विक्रय मूल्य समान हो तो पूरे लेन देन में हमेशा हानि होती है। हानि बराबर एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड, यानी दस के स्क्वायर सौ बटा सौ, यानी एक प्रतिशत की हानि हो जाएगी, एक प्रतिशत की हानि होगी। अब पूछेगा कि रुपए में कितने हानि हुई, तो देखिए निन्यानवे दूना एक सौ अंठानवे, निन्यानवे दूना एक सौ अंठानवे, एक सौ अंठानवे टोटल विक्रय मूल्य और टोटल हानि कितना एक परसेंट, एक परसेंट हानि का फ्रैक्शन निन्यानवे बटा सौ। तो जब इतना में बेचने से हानि हुआ है तो खरीद के लाए होंगे ज़्यादा में, तो ज़्यादा करने के लिए सौ बटा निन्यानवे, निन्यानवे दूना एक सौ अंठानवे, तो इस तरह से हमारा क्रय मूल्य आ गया दो सौ, विक्रय मूल्य आ गया एक सौ अंठानवे, तो हानि कितना हुआ रुपए में? तो हानि बराबर एक सौ अंठानवे, सॉरी दो सौ माइनस हानि बराबर क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, यानी दो रुपये। ठीक है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़े। एक और प्यारा सा प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, राधा ने दो पुस्तकों में से प्रत्येक को समान मूल्य में खरीदा। राधा ने दो पुस्तकों में से प्रत्येक को समान मूल्य में खरीदा है और उसमें से एक को बारह प्रतिशत लाभ और उसमें से एक को बारह प्रतिशत लाभ और दूसरे को बारह प्रतिशत हानि में बेचा है। एक को बारह प्रतिशत लाभ और दूसरे को बारह प्रतिशत हानि में बेचा है। तो पूछ रहा है कि पूरे लेन देन में उसे क्या प्रभाव पड़ा। तो यहाँ पर क्या समान है? प्रत्येक को कितने रुपए में खरीदा है? समान मूल्य में खरीदा है, तो मूल्य नहीं दिया है। तो यहाँ पर क्रय मूल्य समान है, क्रय मूल्य समान है, तो मान लेते हैं दोनों का सौ सौ है। एक को बारह प्रतिशत लाभ पर बेचा है, दूसरे को बारह प्रतिशत हानि पर बेचा है। तो जब दो वस्तु में से प्रत्येक का क्रय मूल्य समान हो और उसमें से एक को एक्स परसेंट लाभ और दूसरे को एक्स परसेंट हानि पर बेचा जाए तो पूरे लेन देन में न लाभ होगा न हानि। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? न लाभ न हानि। अगर पूछ दे कुल विक्रय मूल्य क्या होगा, तो कुल क्रय मूल्य कितना था? सौ, तो कुल विक्रय मूल्य भी हो जाएगा, कुल विक्रय मूल्य दो सौ था, सॉरी कुल क्रय मूल्य दो सौ था, तो कुल विक्रय मूल्य भी दो सौ होगा। ठीक है, एक और प्रश्न लेते हैं इसमें। देखिए प्रश्न है, अमर दो साइकिलों में से प्रत्येक को नौ सौ नब्बे रुपये में बेचकर एक पर दस प्रतिशत का लाभ और दूसरे पर दस प्रतिशत की हानि प्राप्त करता है। यहाँ पर क्या दिया है? विक्रय मूल्य। प्रत्येक का विक्रय मूल्य कितना है? तो नौ सौ नब्बे, नौ सौ नब्बे। एक पर दस प्रतिशत का लाभ हुआ, दूसरे पर दस प्रतिशत हानि हुई। तो पूछ रहा है कि तो उसे कुल पर क्या प्रभाव पड़ा। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन के अनुसार देखिए, तो देखिए कुल पर तो हानि तो होगा हमेशा, जब विक्रय मूल्य समान है, जब विक्रय मूल्य समान है, एक को एक्स परसेंट लाभ दूसरे को एक्स परसेंट हानि पर बेचा जाए तो पूरे लेन देन में हमेशा हानि होती है। हानि बराबर एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड।
तो दस के स्क्वायर सौ बटा सौ, दो शून्य से दो शून्य कट गया, यानी एक परसेंट हानि। देखिए कुल विक्रय मूल्य कितना, तो शून्य नौ नौ अठारह के अठासी लेकिन अठारह एक उन्नीस उन्नीस सौ अस्सी, तो कुल विक्रय मूल्य इतना, और कुल क्रय मूल्य निकाल लेते हैं। कुल क्रय मूल्य तो उन्नीस सौ अस्सी रुपये में बेचने पर एक परसेंट हानि हुआ। एक परसेंट हानि का फ्रैक्शन निन्यानवे बटा सौ, इतना में बेचने से हानि हुआ तो खरीद के लाया होगा सौ ज़्यादा में, तो सौ ऊपर चला जाएगा, निन्यानवे नीचे, निन्यानवे दूना एक सौ अंठानवे। तो इस तरह से दो हज़ार रुपये हमारा, दो हज़ार रुपये क्रय मूल्य आ गया, उन्नीस सौ अस्सी रुपया विक्रय मूल्य है। तो पूछ रहा है कि हानि कै रुपए की हुई, तो घटा दीजिए, दो हज़ार में से उन्नीस सौ अस्सी गया तो बीस रुपये की हानि कितने रुपए की है, बीस रुपए की। ठीक है, और प्रश्न देखते हैं, मिटा दूं, समझिएगा। कोई दुकानदार है, वह कह रहा है कि हम अपनी सभी वस्तुएं क्रय मूल्य पर ही बेचते हैं, मैं अपनी सभी वस्तु क्रय मूल्य पर ही बेचता हूं। <clears throat> हम मान ले कि वह एक हज़ार ग्राम खरीदा होगा, यहाँ से समझिएगा, अगर इस बात को समझ गए तो आगे बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये मान लेते हैं कि एक हज़ार ग्राम वह कह रहा है कि हम सभी वस्तुएं क्रय मूल्य पर बेचते हैं, तो हम मान लेते हैं कि एक हज़ार ग्राम खरीदा होगा सौ रुपया में, हमको भी दे रहा है सौ रुपया में। लेकिन वो कर क्या रहा है कि अगर मान लीजिए उन्नीस सौ अस्सी ग्राम तलता तब, सॉरी नौ सौ अस्सी ग्राम तलता तब, तो एक हज़ार ग्राम सौ रुपया में देता है तो दस ग्राम देगा एक रुपया में, है ना, दस ग्राम देगा एक रुपया में, तो एक ग्राम देगा एक बटा दस रुपया में एक ग्राम, तो नौ सौ अस्सी ग्राम कितना में देगा, तो नौ सौ अस्सी ग्राम एक बटा दस गुने नौ सौ अस्सी, अंठानवे रुपये में। तो अगर हम जैसे ही देखते कि नौ सौ अस्सी ग्राम है तो इस शून्य हटा कर अंठानवे रुपया हमारा क्रय मूल्य हो जाता। अगर हमको आठ सौ ग्राम देता है तो शून्य हटा के अस्सी रुपया में देगा। कब? जब हम क्रय मूल्य सौ मानेंगे तब। अगर हमको नौ सौ ग्राम देता है तो उस क्रय मूल्य उसका कितना होगा, नब्बे रुपया। यहाँ पर नौ सौ लिखते तो शून्य शून्य कट जाता, नब्बे रुपया नहीं आता। आठ सौ चालीस ग्राम तौलता है तब तो चौरासी रुपया, नौ सौ साठ ग्राम तौलता है तब तो छियानवे रुपया, है ना। तो इस, इसको निकालने में दिक्कत नहीं है। नौ सौ अस्सी का जब अंठानवे रुपया आया तो नौ सौ साठ का तो यहाँ नौ सौ साठ, तो यहाँ भी नौ सौ साठ, तो शून्य से शून्य कट जाता तो छियानवे रुपया आ जाता।
तो इस बात का ध्यान रखना है कि आगे इसको हम बतलाएंगे नहीं। जैसे ही कहेगा कि कोई दुकानदार अपनी सभी वस्तुएं क्रय मूल्य पर बेचता है और वह 1000 ग्राम बाट के जगह पर 50 ग्राम कम बाट का प्रयोग करता है, यानी 950 ग्राम बाट का प्रयोग करता है, तो हम सीधे लिखेंगे क्रय मूल्य पंचानवे रुपया। ठीक है, तब घबराइएगा नहीं ना, सीधे लिखेंगे क्रय मूल्य पंचानवे रुपया। कैसे पंचानवे आएगा देखिए, 1000 ग्राम का 100 रुपया मानेंगे तो 1 ग्राम का एक बटा दस, तो 950 ग्राम का तो एक बटा दस गुने नौ सौ पचास, तो शून्य से शून्य कट जाएगा तो पंचानवे रुपये आ जाएगा। तो वहाँ पर घबराइएगा नहीं केवल। चलिए प्रश्न लेते हैं। अब प्रश्न है कि एक दुकानदार अपनी सभी वस्तु क्रय मूल्य पर ही बेचता है, एक दुकानदार अपनी सभी वस्तुएं क्रय मूल्य पर ही बेचता है, परंतु एक के जी बाट के स्थान पर 900 ग्राम बाट का प्रयोग करता है, तो उसका लाभ क्या होगा। एक के जी बाट के स्थान पर 900 ग्राम बाट का प्रयोग करता है तो क्रय मूल्य कितना हुआ, नब्बे रुपये। देखिए हम मान लेते हैं कि वो आदमी जो है वो 1000 ग्राम खरीद के लाया होगा वो दुकानदार 100 रुपया में। हम यह माने हैं कि वह दुकानदार 1000 ग्राम लाया होगा 100 रुपया में, लेकिन हमको कितना दे रहा है, 900 ग्राम, हमको 900 ग्राम दे रहा है ना। तो उसका जो हमको जो सामान दे रहा है उस पर उसका क्रय मूल्य का रुपया लगा, हमको तो 900 ग्राम दे रहा है तो 900 ग्राम उस पर उसका क्या रुपया लगा है, तो 90 रुपया। तो 900 ग्राम का क्रय मूल्य उसका 90 रुपया, लेकिन हमको कह के कैसे दे रहा है 100 रुपये में, कि हम 100 रुपये में लाए हैं, क्रय मूल्य पर बेचने का दावा कर रहा है, तो कह रहा है कि हम जितना में लाए हैं उतने में आपको दे रहे हैं। इसका मतलब है कि उसका विक्रय मूल्य कितना हो गया, 100 रुपये। ठीक है, कह रहा है ना कि वह क्रय मूल्य पर बेचने का दावा कर रहा है, तो 1000 ग्राम वो 100 रुपया में खरीद के लाया होगा तो हमको भी 100 रुपया में देगा, लेकिन वो कर क्या रहा है कि नीचे से तराजू में चुंबक चिपका दे रहा है, यानी 1000 ग्राम के जगह पर हमको 900 ग्राम दे रहा है, तो उसका क्रय मूल्य जो लग रहा है वो तो 900 ग्राम का लग रहा है, मुझे जो सामान दे रहा है उसका क्रय मूल्य 900 ग्राम लग रहा है, 900 ग्राम का क्रय मूल्य 90 रुपया, विक्रय मूल्य 100 रुपया, लाभ कितना, तो लाभ प्रतिशत बराबर एक के बार निकाल देते हैं, लाभ प्रतिशत बराबर लाभ गुने 100, तो लाभ क्या रुपया का, 10 रुपया का लाभ गुने 100 बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना 90, शून्य से शून्य कट गया, 9 से 100 में भाग देंगे तो ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट, तो उसका लाभ कितना हुआ, ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ प्रतिशत। चलिए इस प्रश्न को और दूसरे तरीका से देखते हैं।
नोट में लिख लीजिएगा कि जब कोई दुकानदार वस्तु को, जब कोई दुकानदार वस्तु को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करे और वह एक हज़ार ग्राम बाट के जगह पर कम बाट का प्रयोग करे, जब कोई दुकानदार अपनी सभी वस्तुएं क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करे, यह फॉर्मूला कब लगेगा? जब क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करेगा तब। और एक हज़ार वाट के स्थान पर, एक हज़ार ग्राम के वाट के स्थान पर कम वाट का प्रयोग करे तो उसका लाभ प्रतिशत होगा त्रुटि गुने सौ बटा सत्यमाप माइनस त्रुटि। ठीक है, अभी अभी जो प्रश्न देखे हैं, देखिए एक हजार ग्राम बाट के स्थान पर 900 ग्राम बाट का प्रयोग कर रहा है तो त्रुटि कितना के 100 ग्राम के या गुने सौ, सत्यमाप कितना एक हजार ग्राम सत्यमाप होता है माइनस त्रुटि कितना, तो कम कितना दे रहा है, जो कम दे रहा है वही त्रुटि हुआ। तो ये एक हजार सॉरी सौ गुने सौ अब बटा में नौ सौ, दो सुना से दो सुना कट गया, यानी ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट। ठीक है, इस पर भी बना सकते हैं त्रुटि गुने सौ बटा सत्यमाप माइनस त्रुटि। चलिए नेक्स्ट प्रश्न लेते हैं, बहुत प्यारा प्रश्न है, बहुत मजा आएगा। इस टॉपिक से हमेशा अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं और बच्चे का है क्या कि वो अपना माइंड खोलना ही नहीं चाहता है। देखिए फॉर्मूला मत रटिए ज़्यादा, थॉट डेवलप कीजिए कि आखिर हुआ कैसे। अब देखिए कह रहा है नेक्स्ट प्रश्न कि एक दुकानदार अपनी सभी वस्तुएं क्रय मूल्य पर बेचने का दावा कर रहा है, सॉरी एक दुकानदार अपनी वस्तुएं बीस प्रतिशत लाभ पर बेचने का दावा कर रहा है कि हम आपसे बीस परसेंट लाभ लेंगे। ठीक है, कि हम आपसे बीस प्रतिशत लाभ लेंगे, तो बीस प्रतिशत लाभ पर बेचने का दावा कर रहा है, लेकिन वह नौ सौ ग्राम बाट का भी प्रयोग कर रहा है। तो एक तो हमसे बीस परसेंट पहले से लाभ ले रहा है और ऊपर से वो नौ, नौ सौ ग्राम हमको दे रहा है। अब देखिए वो हमको नौ सौ ग्राम दे रहा है तो क्रय मूल्य उसका कितना रुपया का लग रहा है, नब्बे रुपया लगेगा। क्रय मूल्य उसका नब्बे रुपया लगेगा, नौ सौ ग्राम दे रहा है तो वही उसी तरह से एक हज़ार ग्राम का सौ रुपया मानेंगे तो एक ग्राम का तो नौ सौ ग्राम का तो नब्बे रुपया आ जाएगा। बिक बेचू कितना में रहा है, वो तो कह रहा है कि हम सौ रुपया में लाए हैं, आपसे बीस परसेंट लाभ लेंगे तो एक सौ बीस रुपया में देगा, तो लाभ उसका कितना हुआ, तो लाभ प्रतिशत बराबर लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य। क्रय मूल्य कितना? नब्बे, तीस तिहाई नब्बे, सौ बटा तीन यानी तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना, इसमें कोई प्रॉब्लम है? फिर से समझा दे, फिर से समझिए। हम मान लिए कि एक हजार ग्राम वह लाया होगा सौ रुपया में, तो एक हजार ग्राम सौ रुपया में लाया तो एक ग्राम सौ बटा एक हजार, तो नौ सौ ग्राम, तो सौ बटा एक हजार गुने नौ सौ, दो शून्य से दो शून्य कट गया, शून्य से शून्य, तो दस नमाई नब्बे रुपया आ गया। हमको तो नौ सौ ग्राम दे रहा है, तो उसका क्रय मूल्य कै रुपया लगेगा? नब्बे रुपया, तो क्रय मूल्य नब्बे रुपया। अब वो कह रहा है कि हम सौ रुपया में लाए हैं, शुरू में कह रहा है कि हम सौ रुपया में लाए हैं, तो हम कह रहा है कि सौ रुपया में लाए हैं, आपसे हम बीस परसेंट लाभ लेंगे, बीस परसेंट लाभ लेगा यानी सौ रुपया का सामान हमको एक सौ बीस रुपया में देगा। तो एक तो हमको एक सौ बीस सौ रुपया का सामान एक सौ बीस में दे रहा है, ऊपर से हमको कम तोल रहा है, तो उसका क्रय मूल्य नब्बे रुपया लग गया, विक्रय मूल्य हो गया कितना? एक सौ बीस, तो लाभ कितना? तीस। तो लाभ प्रतिशत बराबर लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य, तो तीस तीन नब्बे, तो सौ बटा तीन यानी तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन। और एक बात जान लीजिए कि अगर आपको बनाने आ जाए तो पूरा में से कुछ भी नहीं लिखेंगे, कुछ भी नहीं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न मैं बतलाता हूं आपको मुंह पे बिना कुछ लिखे हुए बनेगा और मुश्किल से पाँच सेकंड लगेगा, मुश्किल से पाँच सेकंड, थोड़ा बहुत लिखना पड़े तो पड़े, नहीं तो वो भी नहीं पड़ेगा। देखिए, कह रहा है कि एक अनाज विक्रेता दस प्रतिशत हानि पर बेचने का दावा कर रहा है, दस प्रतिशत हानि का पर बेचने का दावा कर रहा है, यानी नब्बे रुपया में बेच रहा है, सौ रुपया का सामान लाया होगा नब्बे रुपया में बेच रहा है। ठीक है, चलिए, लेकिन दो सौ ग्राम कम तौल रहा है यानी आठ सौ ग्राम तौल रहा है, तो क्रय मूल्य उसका अस्सी रुपया हो गया, बेच रहा है नब्बे रुपया में, लाभ दस रुपया, तो दस गुने सौ बटा अस्सी, बीस चौक अस्सी, बीस पच्चीस सौ, तो पच्चीस बटा चार आ जाएगा, पच्चीस बटा चार यानी छः पूर्णांक एक बटा चार परसेंट। गलती हो गया क्या? अच्छा अच्छा, देखिए दस रुपया लाभ हुआ, सॉरी हाँ दस रुपया लाभ हुआ, और गुने सौ बटा क्रय मूल्य अस्सी, बीस चौक अस्सी, बीस पच्चीस सौ, दो दूना चार, सॉरी सॉरी साढ़े बारह न, दो दूना चार दो पच्चीस दस, यही काटने में प्रॉब्लम, तो पच्चीस बटा दो यानी साढ़े बारह परसेंट।
ठीक है, कैसे आया सो समझिए। धीरे धीरे माइंड को डेवलप कीजिए। अगर मुझे एग्जाम में बनाना होता तो ऐसी बनाते, अस्सी नब्बे दस, दस गुने सौ बटा अस्सी, सौ बटा अस्सी यानी पाँच बटा चार, पाँच बटा चार गुने दस था ना, दो दूना चार, दो पचे दस, पाँच पचे पच्चीस बटा दो यानी साढ़े बारह। समझिए कैसे हुआ सो। हम मानते हैं कि एक हज़ार ग्राम खरीद के लाया उस सौ रुपया में, ठीक है, वह तौल रहा है आठ सौ ग्राम, तो आठ सौ ग्राम का कितना लगेगा, अस्सी रुपया। तो उसका क्रय मूल्य जो हुआ, क्रय मूल्य हो गया अस्सी रुपये। चलिए नेक्स्ट, विक्रय मूल्य। अब वो कह रहा है कि हम सौ रुपया में लाए हैं, आपको हम दस प्रतिशत हानि में दे रहे हैं, यानी कितना में दे रहा है, नब्बे रुपया में। सौ रुपये का सामान दस परसेंट हानि में देगा तो नब्बे रुपया में, लेकिन उस सामान तो हमको रियल में अस्सी रुपया का दे रहा है, और दे रहा है क्या रुपया में, नब्बे रुपया में, तो लाभ कितना हुआ, दस रुपये। तो लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना अस्सी, बीस चौक अस्सी, बीस पच्चीस सौ, दो दूना चार, आइए आ गया दो पच्चीस दस, पाँच पच्चीस पच्चीस बटा दो यानी साढ़े बारह। कोई दिक्कत मेरे समझ से तो नहीं होनी चाहिए प्रॉब्लम। तो आपसे अब इस तरह का प्रश्न बन जाएगा, ठीक है, रहने दे, आज के लिए इतना ही। नमस्कार, भारत माता की जय।